आज लोग इंटर्नल फटलाइजेशन के बारे में पढ़ेंगे इंटर्नल फटलाइजेशन होता कहा है और इसके एक्जाम्पल क्या है और और चीजें से जूरी होई है वो देखेंगे तो इसमें नाम सही समझ में आ रहा है आपका यह इंटर्नल फटलाइजेशन इंटर्नल का मतलब कहीं इंसाइड में हो रहा है अंदर इंटर्नल का मतलब किसी और्गनीजम के सरीर के अंदर इंटर्नल इसके पहले आप एक्टर्नल देखें उसमें किसी और्गनीजम के सरीर के बाहर ठीक है यह क्लियर हो गया और इसमें किसी और्गनीजम के सरीर के अंदर जो भी फटलाइजेशन होता है उसको हम क्या करते हैं इंटरनल फटलाइजेशन इसमें आप देखते हैं फटलाइजेशन occurs inside the body of organism यानि कोई और गनीजम है उसके सरीर के अंदर अगर जो फटलाइजेशन हो रहा है तो उसको क्या कहेंगे इंटरनल फटलाइजेशन कहेंगे ठीक है यह तो बात के लिए रहोगे कि इंटरनल फटलाइजेशन मतलब किसी और गनीजम या कोई और गनीजम है उसके सरीर के अंदर होना है उसको हम क्या कहेंगे इंटरनल फटलाइजेशन इसमें आप देखेंगे जिसे प्लांट है बह देख लिए मैं मल्स देख लिए जैसे इंका फटलाइडेशन यानि एक है इस पर्म है यह शरीर के अंदर ही फ्यूज करता है फटलाइज करता है और क्या बनाता है जाइगोट बनाता है क्लियर हो गया या नहीं आप देखेंगे इंसाइट च्किन क्या हो रहा है और क्या बना दिया जाइगोट है इसमें आपक देखेंगे क्या हो रहा है इनसाइट नहीं वैन देखेंगे और वो क्या बना रहे है जाइगोट बना रहे है ठीक है उससी को हम क्या बोलेंगे internal fertilization यह अंदर हो रहा है internal यह शरीर के अंदर है इसमें देखें कि यह जो office spring है यह जो office spring जो बन रहा है यह क्या होता है well protected सरीर के अंदर है तो well protected होगा है clear है और covered with calcareous cell यानि calcareous cell के अंदर covered रहता है यानि well protected रहता है internal fertilization के दवरान अगर और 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 निजम के शरीर के अंदर जो चीजे बन रही है वह well protected होती है organism के दवरा उसके शरीर के अंदर होती है तो protected है वहीं आप external fertilization के रहते हैं तो उसमें vulnerable condition आती थी चुकि externally हो रहा है तो वह environmental impact उसपे जादे पड़ेगा और जो predator होंगे उनके लिए भी वह उससे भी उनको खत्रा होगा तो इसलिए आप इसमें देखते हैं कि internal fertilization एक तरह से well protected है और covered with calcareous cell यानि एक तरह से उनको वह सुरक्षा मिली है covered with calcareous cell के द्वारा वह covered आते हैं इसलिए वह बहुत अधिक सुरच्छित रहते हैं तो internal fertilization में जो भी organism होंगे यानि उनके office spring होंगे वह well protected होंगे चूकी शरीर के अंदर है इसलिए protected हो गए जैसे आप एक पास कोई समान है तो कहीं बहार रखे हैं वो और आपके पास जेब में है तो वो अंतरत होता ही है जेब में आपके साथ साचलना है बाहर है तो वो आप उससे हटेंगे तो उसको नुक्तार भी हो सकता है या नहीं भी हो सकता है लेकिन पास है तो वो उसका chance काफे अच्छा रहता है इसी परकार से ये सरीर के अंदर ये चीजे होती है और इसमें ये देखेंगे कि उसमें फटलाइजेशन होता है सरीर के अंदर उसी को हमें इंटर्नल फटलाइजेशन कहते हैं और यह वेल प्रटेक्टेड होता है अब इसमें एक्जाम्पल में आप देखते हैं कि बहुत सारे प्लांट जो है वो क्या है जिसमें इंटर्नल फटलाइजेशन होता है फिर जैसे एक से फ्यूज किया जो उसका में गैमिट है वो फिमेल एक से फ्यूज किया और क्या बना दिया सीट बना रहा तो इंटर्नल इफटलाइज हो रहा है तुष्टियर और्गनीजम जैसे रेप्टाइल साप देख लिए फिर बार्ट में देख लेते हैं आप मैमल्स में देखत है जबन button इसमें क्या रहता है कि आज इंटर्नल । फटलाइजेशीं होते हैं और इसलिए इनको क्या या कहते है कि इस लिए दानल फटलाइजेशन के अंतरज़त आने वाले और ऑर्गनीजम है ठीक है आप किलिए रही होगा होगा यानी इन्टर्नेल फटलाइजेशन Fertilization occurs inside the body, यानि शरीर के अंदर हो रहा, inside the body of organism, कोई organism है, अब plants भी हो सकते हैं, animals यानि रेप्टाइल्स, bird mammals भी हो सकते हैं, इसके पहले हम फिस में देखते थे तो फिस में external होता था, फ्रॉग में amphibian है, उसमें भी external होता था, तो वो इसमें example में नहीं है, इसलिए क्योंकि वो externally है, यह internal fertilization के example है, बहुँ सारे plant है, फिर आप देखते हैं कि इसमें tristial organism like reptiles है, birds है, mammals है, birds जितनी bird है, reptiles, जैसे snack है, कि क्या हो रहा है, इसमें internal fertilization हो रहा है, clear हो गया होगा, तो इसमें आप देख सकते हैं, और यह concept clear हो गया होगा, एक बार और देख लेते हैं, revise कर देख लेते हैं इसको, ताकि आपका concept clear हो गया, यानि internal fertilization उसको कहते हैं, जिसमें organism के सरीर के अंदर fertilization होता हो, यानि fertilization occurs inside the body of organism, अब इसमें जो office spring होगा है, या बच्चा होगा है, या बेबी होगा, वो क्या है, वो protected होगा, और cell के द्वारा protect होता है, जो वी परस organism होते है तो जैसे वी परस में आप जैसे एग अंडे देने वाले हैं, जैसे reptiles में हैं, birds में हैं, तो आप इसमें देखते हैं, जो वी परस है, उसमें आप देख सकते हैं, यानि जो cell होता है, केलकेरियस होता है, केलसम से बना हुआ, उससे को केलकेरियस बोलते हैं, तो वो protected होते है और जो ट्रेस्टिल और नीजम है जिसे रप्टाइल्स बार्ड मेमन जिसमें वीवी पैरेस हैं बच्चे देने वाले हैं वालेडी प्रोटक्टेड आते हैं इस परकार से आप देखें इंकी इंटलना फटलाइजेशन हमेशा कहा होगा inside the body of organism organism मतलब कोई plant है या animal body है उसको organism करते हैं और अंडा देख लिए पूर्गी का अंडा है या बर्ड में आता है चलियों के अंडे होते हैं तो केल के रिए सेल के अंदर आता है ठीक है तो इसलिए हो क्या है प्रोटेक्टेड है तो इसलिए इंटर्नल आफी प्रोटेक्टेड है और इसमें जो आफी स्प्रिंग होता है वो बहुँ सेफ होता है इसको नोट कर लेंगे कोई डाउट होगा जूरू पूछेंगे